हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मेरा नाम है अकरम और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यहाँ पे LG G8X ThinQ dual screen smartphone के बारे में। और जैसे कि आपको पता होगा इसकी जो ऑफिशियल प्राइस है फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़, लेकिन फ्लिपकार्ट पे बिग बिलियन डे सेल के अंदर बीस से बाईस हज़ार रुपये में ये बिका है। तो काफ़ी लोगों ने इसे पसंद किया, काफ़ी लोगों ने परचेज़ किया। मैंने भी इसे बाईस हज़ार रुपये में जो है इसे ख़रीदा है। तो ऐसे में काफ़ी लोग मतलब कंफ्यूज भी है इस स्मार्टफोन को लेकर कि भाई पचपन हज़ार का फ़ोन है, बाईस हज़ार रुपये में कैसे दे रहे, सच में दे रहे या नहीं, या उसमें कुछ खराबी है, इसकी परफॉर्मेंस कैसा है, कैमरा क्वालिटी कैसा है। और जैसे कि आपको पता होगा कि आउट ऑफ द बॉक्स आपको जो है चार्जर भी नहीं मिलता, तो इसके लिए best charger konsa hai. और यहाँ पे आपको जैसे कि दो स्क्रीन इसके अंदर है तो दोनों की battery बैकअप आपको कितनी आपको मिलेगी, क्योंकि चार हज़ार मिली एम्पियर की battery जो है यहाँ पे देखने को मिलती है। तो ऐसे में आपके मन में भी सवाल होगा इसी स्मार्टफोन को ख़रीदने से पहले, और अगर आप मतलब ख़रीदना चाहते हो तो एक दूसरा भी मौका आपको मिलेगा, क्योंकि नवंबर थ्री को फ्लिपकार्ट पे फिर से जो है इसकी सेल होने वाली है। प्राइस थोड़ी सी इंक्रीज कर दिया है, बीस बाईस हज़ार रुपये में बिका है, अब पच्चीस हज़ार रुपये में ये बिकेगा। तो आपके मन में कोई भी सवाल हो, हालांकि मेरे मन में भी सवाल था इसकी battery को बैकअप को लेकर और इसके चार्जर को लेकर, लेकिन जो मुझे ये मिल चुका है और मुझे पता चल चुका है कि इसकी मतलब परफॉर्मेंस कैसा है, battery बैकअप कैसा है, इसके लिए fast charger konsa hai, इसकी मतलब जितने भी परफॉर्मेंस है वो सब कुछ जो है मैं डिटेल्स में आपको बताने वाला हूँ। हालांकि मैंने इसकी अनबॉक्सिंग तो मैंने कर ली है, अगर आपने अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखी तो आपको डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो देख सकते हो। और रिव्यू जल्द ही आने वाला है, तो मैंने सोचा ये फ्लिपकार्ट पे सेल हो आने वाला है तो उससे पहले आपको कुछ डिटेल्स आपको बता दूं, कुछ क्वेश्चन जो आपकी है उसके आंसर देने की मैं कोशिश करूंगा कि ताकि आपका मतलब कंफ्यूजन दूर हो जाए इस स्मार्टफोन को लेने से पहले। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे जैसे कि आपको पता होगा जो पहले बीस हज़ार और बाईस हज़ार रुपये में बिका है, अब पच्चीस हज़ार रुपये में ये बिकने वाला है। तो यहाँ पे सबसे पहले इसकी डिस्प्ले से अगर मैं शुरुआत करूँ तो इसकी जो डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, यहाँ पे आपको दोनों बाजू ओलेड डिस्प्ले आपको मिलता है, जो कि काफ़ी शानदार है, काफ़ी अच्छा है, कलर रिप्रोडक्शन काफ़ी बढ़िया है। अब वीविंग एंगल भी आप अगर आप सनलाइट विजिबिलिटी देखोगे तो वो भी काफ़ी अच्छी जो है यहाँ पे देखने को मिलेगी। हालांकि कोई भी यहाँ पे रिफ्रेश रेट आपको नहीं मिलता, लेकिन तब भी जो है ये काफ़ी कमाल का है, काफ़ी बढ़िया है। स्क्रीन के अंदर अगर मूवी वगैरह देखोगे तो आप एच डी में, फुल एच डी में फोर के वीडियो भी अगर आप चलाना चाहो तो भी जो आप इसके स्क्रीन के अंदर जो है चला सकते हो। तो डिस्प्ले के मामले में काफ़ी ज़बरदस्त है यहाँ पे। और यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का आपको प्रोटेक्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे दोनों बाजू स्क्रीन है, दोनों बाजू मतलब जैसे कि आप एक बाजू जैसे कि व्हाट्सअप चला रहे हो, दूसरे बाजू अगर आपको यूट्यूब देखना है या इस पे कैमरा चलाना है, इस पे यूट्यूब देखना है, इस पे मतलब ब्राउज़ करना है, तो हर चीज़ जो है आप दोनों के अंदर अलग अलग कर सकते हो। दोनों के अंदर आप सेम चीज़ें नहीं कर सकते हो। ओके, तो दोनों के अंदर मतलब व्हाट्सएप अगर आपको चलाना है तो वो पॉसिबल नहीं है, कैमरा अगर आपको चलाना है तो वो पॉसिबल नहीं है, लेकिन दोनों के अंदर आप एक साथ जो है मतलब अलग अलग चीज़ें जो है कर सकते हो। दूसरी बात है, अगर आप मान लो कि जैसे कि मैंने यहाँ पे मैप जो है यहाँ पे चालू कर रहा हूँ। तो दोनों स्क्रीन में अगर आपको मैप चालू करना है, ऐसे बहुत सारे ऐप है जो आप जो है दोनों स्क्रीन में साथ में चला सकते हो। सिंपली यहाँ पे एक बटन दिया हुआ है, यहाँ पे वाइड व्यू का यहाँ पे स्क्रीन है, तो यहाँ पे देख सकते हो आप दोनों जो है एक साथ जो है मतलब स्क्रीन का जो है काम में ले सकते हो। तो ये फीचर भी जो है यहाँ पे आपको देखने को जो है इसके अंदर मिलती है। दूसरी बात है इसकी पिक्चर क्वालिटी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक 12 मेगापिक्सल और एक 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। इसकी जो पिक्चर क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है, काफ़ी शानदार है, काफ़ी मतलब अगर आपको आ, मतलब पोर्ट्रेट शॉट भी लेना है उसके अंदर भी काफ़ी अच्छी क्लियरिटी आपको देखने को मिलती है। और काफ़ी फ़ोटो मैं आपको मेरे इंस्टाग्राम पे शेयर करूँगा, तो वहाँ पे जाके आप इंस्टाग्राम पे मतलब आप चेकआउट कर सकते हो कि इसकी पिक्चर क्वालिटी कैसी है। वीडियो क्वालिटी अगर मैं बात करूँ तो वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। फोर के अंदर आप सिक्सटी एफ पी एस तक वीडियो शूट कर सकते हो और स्टेबलाइजेशन भी काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलता है। मतलब अगर आपको एक सिनेमैटिक शॉट लेना है तो आपको गिम्बल वगैरह की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। काफ़ी अच्छी वीडियो क्वालिटी भी आपको देखने को मिल जाती है। अभी मैं इसके सेल्फी कैमरे की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे सेल्फी कैमरा के अंदर आपको 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जो ठीक ठाक है। मैं नहीं कहूँगा कि बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त नहीं है। हाँ ठीक ठाक जो है यहाँ पे पिक्चर क्वालिटी मतलब आपको देखने को मिलती है। साथ में थोड़ी सी मुझे कमी जो है यहाँ पे लगी, बाकी ओवरऑल 8 मेगापिक्सल के हिसाब से बहुत ही अच्छा जो है यहाँ पे आपको सेल्फी कैमरा भी आपको देखने को मिलेगा। और परफॉर्मेंस की अगर मैं बात करूँ तो इसके अंदर आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 855 का प्रोसेसर दिया हुआ है, जो कि दोनों स्क्रीन के अंदर काफ़ी अच्छी तरीके से ये हैंडल करता है। मुझे कहीं भी लैग वगैरह जो है यहाँ पे देखने को नहीं मिली। अगर आप मतलब हाई एंड गेम भी अगर आप खेलना चाहते हो, पबजी तो हालांकि बैन हो गया, लेकिन कॉल ऑफ ड्यूटी, एसफाल्ट 9 वगैरह जो है आप खेल सकते हो। और एक चीज़ अच्छी बात है कि मतलब आपको dual screen में अगर आपको मतलब खेलना है तो एक स्क्रीन का जो है आप यहाँ पे डिस्प्ले कर सकते हो, दूसरे स्क्रीन के अंदर आप जो है कीपैड का जो है यहाँ पे करा सकते हो पूरी तरह से। यहाँ पे की कीपैड का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक अच्छी बात है। dual screen का जो है यहाँ पे आप मजा ले सकते हो, मतलब परफॉर्मेंस के अंदर भी कोई भी कमी यहाँ पे देखने को नहीं मिलती। अब यहाँ पे मैं बात करूँ, यहाँ पे सेकेंडली जो एक यहाँ पे आपको स्क्रीन देखने को मिलता है जो कि है एक नोटिफिकेशन डिस्प्ले। सिर्फ आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा, कोई भी टच वगैरह यहाँ पे काम नहीं करेगा। सिर्फ नोटिफिकेशन अगर आपको देखना है, टाइम वगैरह, कोई भी मतलब एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन वगैरह, तो सब कुछ जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और जैसे कि मान लो कि ये जो इसका ये जो फ़ोन है इसका जो वेट है टोटल यहाँ पे 330 ग्राम, मतलब काफ़ी हेवी है। तो ऐसे में मान लो कि अगर आप मतलब ये फ़ोन ले लिया, काफ़ी दिन यूज़ किया, अगर आपको अच्छा नहीं लगा कि भाई दोनों स्क्रीन के साथ मतलब काफ़ी हेवी है, तो आप सिंपली इसे पुश करके और यहाँ पे जो है ये इसको सिंगल स्क्रीन को जो है यहाँ पे निकाल सकते हो। ये भी काफ़ी मतलब आप एक सिंगल फ़ोन हो जाता है और दिखने में भी काफ़ी शानदार है। यहाँ पे ग्लोसी फिनिशिंग आपको यहाँ पे देखने को मिलती है, दोनों बाजू से जो है एजेस यहाँ पे देखने को मिलता है, तो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे LG का लोगो, g8x ThinQ भी जो है यहाँ पे लिखा हुआ है, काफ़ी अच्छा है। सिंपली यहाँ पे फिर से अगर आपको लगाना है तो यहाँ पे लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं है। इसके लिए भी आप जो है स्क्रीन गार्ड का इस्तेमाल कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आपको स्क्रीन प्रोटेक्टर अगर आपको लगाना है तो सिर्फ आप एक ही लगाना, दोनों बाजू आप लगाने की कोशिश मत करना, क्योंकि दोनों बाजू लगाओगे तो थोड़ा सा मतलब यहाँ पे थिकनेस बढ़ जाएगी, तो ऐसे में इसे बंद करने में थोड़ा सा तकलीफ हो सकता है। हालांकि मैंने सिंगल बाजू यहाँ पे लगाया है और दूसरे बाजू पे यहाँ पे सिर्फ मैंने एक स्क्रीन टाइप का लगा दिया है, कोई भी प्रोटेक्टर वगैरह नहीं है, सिर्फ यहाँ पे पन्नी टाइप जो है यहाँ पे लगा हुआ है, जिससे कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होती। अभी इसके battery बैकअप की अगर मैं बात करूँ तो battery बैकअप अगर आप नॉर्मली यूज़ करते हो, ये मतलब दोनों स्क्रीन को अगर आप नॉर्मली यूज़ करते हो, वीडियो वगैरह कॉलिंग वगैरह करना, तो मैंने यहाँ पे सुबह 10 से रात के 10 बजे तक मैंने यूज़ किया तो यहाँ पे लगभग 20% के आसपास जो है चार्ज बाकी था। मतलब 90% मैंने चार्ज किया था, 20% जो है यहाँ पे बाकी रह गया था। तो यहाँ पे आप समझ सकते हो कितनी battery बैकअप आपको देखने को मिलती है दोनों स्क्रीन को मतलब आप चालू रखते हो तो। लेकिन एक अच्छी बात है कि इसके अंदर आपको एक battery सेवर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। जब वो battery सेवर अगर आप ऑन कर दोगे तब जो है आप यहाँ पे दोनों स्क्रीन अगर आप इस्तेमाल करोगे, सुबह 10 बजे से रात के 10 बजे तक अगर आप नॉर्मली यूसेज अगर आप करते हो, आप वीडियो देखना, सोशल मैसेजिंग, कॉलिंग वगैरह करना, तो ऐसे में आपको जो battery बैकअप आपको देखने को मिलेगा, अगर 90% से आपका मतलब रात तक का यहाँ पे 40% का जो है यहाँ पे battery बैकअप जो है बच जाएगा। मतलब 40% आपको battery यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी रात को अगर आप चेकआउट करोगे तो। तो ये battery सेवर काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पे काम करता है। अगर आप सिंगल फ़ोन अगर यूज़ करते हो तो आपको 50 से 60% का आसपास जो है यहाँ पे आपको battery बैकअप आपको देखने को मिलेगा अगर आप battery सेवर को ऑन करते हो तो। लेकिन अगर आप ऑन नहीं करोगे तो आपको 40% का जो है यहाँ पे battery बैकअप आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये नॉर्मल है, मतलब आप सुबह से शाम तक ही आप करोगे, एक बार तो आप चार्ज जरूर करोगे, तो ऐसे में आपको battery बैकअप काफ़ी अच्छा मिलता है 4000 मिली एम्पियर की battery के हिसाब से। तो dual screen भी आपको मिलता है, तो ऐसे में battery बैकअप मैं कहूँगा काफ़ी अच्छा battery बैकअप आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे मैं फास्ट चार्जिंग की अगर मैं बात करूँ तो ये 18 वोल्ट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। साथ में आपको वायरलेस चार्जिंग का फीचर आपको मिलता है जो कि है 9 वोल्ट का, जिससे आप वायरलेसली चार्ज करोगे तो ये लगभग तीन घंटे या साढ़े तीन घंटे के आसपास जो है समय लेगा। साथ में ये जो स्मार्टफोन है ये I P sixty eight rating के साथ आता है, मतलब बारिश में भी अगर आपको वीडियो शूटिंग वगैरह करना है या अगर आप पुल पे भी ये स्मार्टफोन को ले जाना चाहते हो आप वीडियो शूट करने के लिए या फ़ोटो कैप्चर करने के लिए, तो वो भी जो है पॉसिबल इसने कर दिया है। तो ये भी काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे है, मतलब हर चीज़ से ये बेहतर है। जो मेन मुद्दा आता है इसके चार्जर को लेकर, क्योंकि इसके अंदर आपको out of the box earphones तो आपको मिलता है, लेकिन आपको चार्जर का जो एडेप्टर है वो आपको देखने को नहीं मिलता। और अगर आप LG का ओरिजिनल अगर आप लेने जाओगे तो काफ़ी महंगा पड़ेगा। और हालांकि मेरे एरिया में मैंने चेकआउट किया लेकिन अवेलेबिलिटी जो है यहाँ पे मुझे नहीं मिली। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे टेस्टिंग की। सबसे पहले मेरे यहाँ पे यहाँ पे जो मेरे पास एक चार्जर था ओप्पो का रेनो 2 जो कि है 20 वोल्ट को सपोर्ट करता है। और ये जो चार्जर है यहाँ पे जो आपको 5 वोल्ट 4 एम्पियर जो ये चार्जर है, लेकिन जब मैंने इसे चार्ज करने की कोशिश की तो battery यहाँ पे बता रहा है, मतलब ये मेरा जो ड्यूअल स्क्रीन जो ये फ़ोन है LG G8X, ये लगभग अढ़ी से अढ़ी घंटे के आसपास जो है यहाँ पे समय ले रहा है। अढ़ी घंटे से भी ज़्यादा जो यहाँ पे समय ले रहा है कि मैंने जब चेकआउट किया 20 या 30% के आसपास चार्ज था, फिर ये 100% लेने में लगभग दो घंटे यहाँ पे 40 या 45 मिनट के आसपास जो है यहाँ पे समय ले रहा है ये चार्जर से। लेकिन ये मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगा। उसके अलावा यहाँ पे मेरे पास एक वीवो का V15 Pro का जो चार्जर है यहाँ पे ये भी है, या इसका जो वोल्ट है 9 वोल्ट 2 एम्पियर, तो इसके अंदर मतलब ये जो चार्जर है इसके अंदर भी मैंने चार्ज करने की इससे कोशिश की तो चार्ज हो रहा है जो लगभग अढ़ी घंटे के आसपास जो है यहाँ पे समय लग रहा है। ये मेरे पास चार्जर है और आपके पास भी कोई भी चार्जर हो जो 18 वोल्ट हो या 18 वोल्ट से कम हो तो उससे आप इसे चार्ज कर सकते हो। लेकिन 18 वोल्ट से अगर ज़्यादा कोई चार्जर हो तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ये LG G8X ThinQ के जो है मतलब आप चार्ज करो। उसके बाद मैंने मेरे पास आईफोन का था, आईफोन 6s, जो कि मतलब यहाँ पे 5 वोल्ट 1 एम्पियर का है, जो काफ़ी स्लो है, आपके फ़ोन को चार्ज करने में 4 घंटे से भी ज़्यादा समय जो है यहाँ पे ले सकता है। और फिर मुझे बाद में पता चला और मैंने रिसर्च करने के बाद पता चला कि ये MI का जो 18 वोल्ट का चार्जर है जो मैंने ख़रीदा है यहाँ पे छः सौ रुपये में MI के वेबसाइट में, और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक दे दूंगा, तो जो काफ़ी अच्छी तरीके से ये चार्ज करता है। लगभग मतलब दो घंटे से भी काफ़ी कम समय में आपके फ़ोन को ये फास्ट चार्जिंग से मतलब फास्ट चार्ज कर देगा और ये fast charger का मतलब इंडिकेट भी आपको बताएगा। तो ये सबसे best charger है इस LG G8X ThinQ dual screen phone के लिए। लेकिन अगर आप इसे मैग्नेटिक का अगर आप इस्तेमाल करते हो, जैसे कि आप ड्यूअल स्क्रीन एक साथ यूज़ करोगे तो इस तरह से ये मतलब कनेक्ट हो जाता है, तो इसके लिए जो है आपको थोड़ा सा मतलब ज़्यादा समय लग सकता है, अढ़ी घंटे के आसपास समय लग सकता है या दो घंटे के ऊपर। लेकिन आप नॉर्मली अगर आप सिर्फ ये USB type सी से अगर आप इस एडेप्टर से अगर आप चार्ज करते हो तो दो घंटे से भी काफ़ी कम समय में आपका फ़ोन जो है यहाँ पे चार्ज हो जाएगा। तो ये कुछ सवाल के जवाब थे। मैं उम्मीद करता हूँ आपको आ, समझ में आ गया होगा कि ये फ़ोन आपको ख़रीदना चाहिए या नहीं। मेरी जो रिकमेंड है पच्चीस हज़ार रुपये में आपको इससे बढ़िया फ्लैगशिप लेवल स्मार्टफोन, इतने बढ़िया फ्यूचर आपको कोई भी अभी फ़िलहाल मार्केट के अंदर कोई भी अवेलेबल नहीं है। और आपको जो battery बैकअप है काफ़ी अच्छा मिलेगा, आप कोई भी आ, मतलब प्रॉब्लम नहीं होगी आपको कि ड्यूअल स्क्रीन है तो battery बैकअप काफ़ी कम देखने को मिलेगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, आपको नोटिस ज़रूर होगा कि हाँ battery जो बैकअप है वो धीरे धीरे यहाँ पे कम हो रहा है, लेकिन नॉर्मल यूसेज में आप तो आ, पूरे दिन मतलब 10 घंटे या 12 घंटे तो आप लेके बैठोगे नहीं। नॉर्मल यूसेज करोगे, थोड़ा बहुत फोटो कैप्चर करोगे, वीडियो शॉट लोगे, सोशल मीडिया पे मतलब थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड करोगे, यूट्यूब देखोगे या कॉलिंग वगैरह करोगे, तो ऐसे में नॉर्मली यूसेज के अंदर कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है। ये स्मार्टफोन जो है आप इसे खरीद सकते हो। तो ये नवंबर थ्री को अब 12 बजे के आसपास जो है इसका सेल होने वाला है, तो आप जो है चेकआउट जरूर करना। और अगर आपको मतलब फ्लिपकार्ट के जो diwali offer जो आने वाला है तो उसके अंदर और भी मतलब कौन-कौन से स्मार्टफोन के अंदर मतलब discount मिलेगा तो उसके बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो आई बटन पे क्लिक करके आप वीडियो देख सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करना। आपके मन में कोई भी सवाल हो तो नीचे आप कमेंट कर सकते हो, कमेंट का जवाब मैं जल्द से जल्द देने की पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आप पहली बार आए हो हमारे चैनल में, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को इनेबल कर दीजिए ताकि आने वाली टेक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you for watching and stay connected.